आज हम मुहावरा और ए से शुरू होने वाले मुहावरों की बात करेंगे। मुहावरा शब्द अरबी भाषा का है, जिसका अर्थ है अभ्यास होना या आदि होना। इस प्रकार मुहावरा शब्द अपने आप में स्वयं मुहावरा है, क्योंकि यह अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर असामान्य अर्थ प्रकट करता है। यहाँ पर काठ का उल्लू, इसका अर्थ यह नहीं है कि लकड़ी का उल्लू बना दिया गया है, अपितु इससे यह अर्थ निकलता है कि जो उल्लू काठ का है वह हमारे किस काम का, उसमें सजीवता तो है ही नहीं। इस प्रकार हम इसका अर्थ लेते हैं महामूर्ख से। ए के मुहावरों की आज हम बात कर रहे हैं। इसमें पहला मुहावरा है अंक में समेटना, यानी गोद में लेना या आलिंगनबद्ध करना। शिशु को रोता हुआ देखकर माँ का हृदय करुणा से भर आया और उसने उसे अंक में समेटकर चुप किया। दूसरा मुहावरा है अंकुश लगाना। अंकुश पाबंदी या रोक लगाने को कहते हैं, तो इसका प्रयोग हम देख रहे हैं। राजेश खर्चीला लड़का था, अब उसके पिता ने उसका जेब खर्च बंद करके उसकी फिजूल खर्ची पर अंकुश लगा दिया है। तीसरा मुहावरा है अंग बन जाना, सदस्य बनना। घर के नौकर रामू से अनेक बार भेंट होने के पश्चात एक अतिथि ने कहा, रामू तुम्हें इस घर में नौकरी करते हुए काफ़ी दिन हो गए हैं, ऐसा लगता है जैसे तुम भी इस घर के अंग बन गए हो। नेक्स्ट मुहावरा है अंग अंग ढीला होना, यानी बहुत थक जाना। सारा दिन काम करते करते आज अंग अंग ढीला हो गया है। नेक्स्ट मुहावरा है अंडा सेना, घर में बैठकर अपना समय नष्ट करना। निकम्मे ओमदत्त की पत्नी ने उसे घर में पड़े देखकर एक दिन कह दिया कि यहीं लेटे लेटे अंडे सेते रहोगे या कुछ कमाओगे भी। नेक्स्ट मुहावरा है अंगूठा दिखाना, यानी इनकार करना। आज हम हरीश के घर दस रुपये मांगने गए तो उसने अंगूठा दिखा दिया। अंधे की लकड़ी, एकमात्र सहारा। राकेश अपने माँ बाप के लिए अंधे की लकड़ी के समान है। अंधे के हाथ बटेर लगना, अनायास ही मिलना। राजेश हाई स्कूल परीक्षा में प्रथम आया, उसके लिए तो अंधे के हाथ बटेर लग गई। नेक्स्ट मुहावरा है अन्न जल उठना, प्रस्थान करना या एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना। रिटायर होने पर प्रोफेसर साहब ने कहा, लगता है बच्चों अब तो यहाँ से हमारा अन्न जल ही उठ गया है, हमें अपने गांव जाना पड़ेगा। अक्ल के अंधे, मूर्ख बुद्धिहीन। सुधीर साइंस के विषयों में अच्छी पढ़ाई कर रहा था, मगर उस अक्ल के अंधे ने इतनी अच्छी साइड क्यों बदल दी? सुधीर के एक मित्र ने उसके बड़े भाई से पूछा।
अक्ल पर पत्थर पड़ना, कुछ समझ में ना आना। मेरी अक्ल पर पत्थर पड़ गए हैं, कुछ समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। नेक्स्ट मुहावरा है अक्ल के पीछे लठ लिए फिरना या मूर्खतापूर्ण कार्य करना। तुम हमेशा अक्ल के पीछे लठ लिए क्यों फिरते हो, कुछ समझ कर काम किया करो। अक्ल का अंधा या अक्ल का दुश्मन होना, इसका भी तात्पर्य महामूर्ख होना होता है। राजू से साथ देने की आशा मत रखना, वह तो अक्ल का अंधा है। अपनी खिचड़ी अलग पकाना यानी अलग थलग रहना। सुना सुनीता की पड़ोसनों ने उसको अपने पास ना बैठता देखकर कहा, सुनीता तो अपनी खिचड़ी अलग पकाती है, यह चार औरतों में नहीं बैठती। अपना उल्लू सीधा करना यानी स्वार्थ सिद्ध करना। आजकल के नेता सिर्फ अपना उल्लू सीधा करते हैं। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना या आत्म प्रशंसा करना। राजू अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बना रहता है। अक्ल के घोड़े दौड़ाना, केवल कल्पनाएं करते रहना। सफलता अक्ल के घोड़े दौड़ाने से नहीं अपितु परिश्रम से प्राप्त होती है। अंधेरे घर का उजाला, इकलौता बेटा मयंक अंधेरे घर का उजाला है। अगला मुहावरा है अपना सा मुंह लेकर रह जाना, लज्जित होना। विजय परीक्षा में नकल करते पकड़े जाने पर अपना सा मुंह लेकर रह गया। अरण्य रोदन यानी व्यर्थ प्रयास। कंजूस व्यक्ति से धन की याचना करना अरण्य रोदन है। अकल चरने जाना, बुद्धिमत्ता गायब हो जाना। तुमने साठ साल के बूढ़े से अठारह वर्ष की लड़की का विवाह कर दिया, लगता है तुम्हारी अकल चरने गई थी। अड़ियल टट्टू यानी जिद्दी। आज के युग में अड़ियल टट्टू पीछे रह जाते हैं। नेक्स्ट मुहावरा है अंगारे उगलना, क्रोध में लाल पीला होना। अभिमन्यु की मृत्यु से आहत अर्जुन कौरवों पर अंगारे अंगारे उगलने लगा। आज के इतने ही मुहावरे हम लेकर के चल रहे हैं इस वीडियो में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की जानकारी के साथ। Thank you for watching.